आज मैं आप लोग लेकर आई हूँ विंटर स्पेशल बहुत ही हेल्दी और टेस्टी mooli ka saag बनाने की रेसिपी। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि बहुत ही टेस्टी mooli ka saag आप बना सकते हैं घर पर, वो भी बस मिनटों में। आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग दिख रहा है ये, बहुत ज़्यादा मसाले नहीं, एकदम परफेक्ट ये बन के तैयार होगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने mooli ka saag ले लिया है एक bundle के बराबर, और आप देख सकते हैं कि इसमें मूली छोटी-छोटी है लेकिन जो पत्ते हैं वो ज़्यादा क्वांटिटी में हैं। तो ऐसे ही मूली को आप चूज़ करिए मार्केट से लाते समय अगर आपको सब्ज़ी बनाना है तो। पत्तियां तो बड़ी मूली में भी होते हैं, लेकिन जितना टेस्टी छोटी मूली वाले पत्तों का साग बनेगा वो टेस्ट आपको बड़ी मूली के साथ नहीं आएगा। हरी सब्जियां तो हेल्दी होती ही हैं, लेकिन मूली के साग में ख़ास तौर पे एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ होते हैं, यानी कैंसर से लड़ने के लिए, कैंसर के जो सेल्स हैं उन्हें ख़त्म करने के लिए मूली के पत्ते बहुत ही ज़्यादा कारगर हैं। ख़ास तौर पे इनका अगर जूस बना के आप पिएँ तो। और जो एकदम छोटे-छोटे मूली के पत्ते होते हैं बीचों बीच, उन्हें सैलेड में भी इसी तरीके से छोटे टुकड़ों में काट कर डाला जाता है, तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मूली के पत्तों को अब मैं साफ़ कर लूँगी। तो जो बड़े डंठल होती हैं उनको नहीं लेना है, बस पत्तों को ही ज़्यादा से ज़्यादा रखें, तभी ये मूली के पत्ते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो यहाँ पर पत्तों को वैसे तो मैंने पहले से एक बार धो लिया था, लेकिन इनको तोड़ लेने के बाद फिर से एक दो बार धो लूँगी, जिससे कि एकदम अच्छे से साफ़ हो जाए। और हल्के गुनगुने पानी में इन्हें साफ़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से ये साफ़ हो जाएंगे। और ये जो मूली है इनको ये देखिए जड़ में से इस तरीके से काट लेना है और इनको भी हल्के गुनगुने पानी में थोड़ा सा धो लेंगे तो जितनी भी गंदगी है या ऊपर से जो डस्ट है वो पूरी तरह साफ़ हो जाएगा। ये देखिए मूली को भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, पत्तों को साफ़ कर लिया है। इन्हें एक दो बार और मैं धो लूँगी जिससे कि पूरी की पूरी गंदगी एकदम साफ़ हो जाए। तो यहाँ पर साफ़ कर लेने के बाद अब इनको छोटे टुकड़ों में काट लेना है। मूली को भी यहाँ पर मैं छीलूंगी नहीं, एकदम अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो अब इनको बीच में से चीरा लगाकर पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेना है। मूली अगर बड़े टुकड़ों में काटे तो पकने में थोड़ा ज़्यादा वक्त लगता है, इसीलिए पतले स्लाइसेस में इनको कट करना है। यहाँ पर पत्तों को भी ये देखिए निकाल कर मैं बारीक काट लूँगी। तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ें मैंने अच्छे से काट ली है। थोड़ा सा गर्म पानी में डालने की वजह से मूली के पत्ते आप देख सकते हैं कि थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। तो इनको सावधानी से अच्छे से एकदम काट लेना है। ये देखिए यहाँ पर। और इनको कट कर लेने के बाद मूली को भी जैसे मैंने कहा था वैसे कट कर लूँगी। इस मूली की सब्ज़ी को बनाने में बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस एक सिंपल सा तड़का और सिर्फ हल्दी नमक में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ों को मैंने काट लिया है। तो चलिए अब सब्ज़ी को तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में ले लूँगी दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसमें तड़का लगा दूँगी सूखी लाल मिर्च, लहसुन बारीक काट कर ले लिया है और साथ ही साथ थोड़े से मेथी दाने, तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इनको डालकर अच्छे से भून लेना है। हल्के तीखे फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैं एक हरी मिर्च डाल दूंगी। तड़के में मैंने यहाँ पर जीरा, मेथी और सौंफ भी डाला है। तो मेथी और सौंफ से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा।
मूली में जो भी हल्का फुल्का तीखापन या हल्का सा कड़वापन होता है वो सौंफ से ख़त्म हो जाएगा और बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेकर आएगा सौंफ यहाँ पर। तो सौंफ ज़रूर डालिए। तो सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है मैंने। लहसुन भी आप देख सकते हैं कि गोल्डन ब्राउन कलर आ गया, अच्छे से भुन गया है। तो यहाँ पर जो बारीक काट कर मैंने मूली रखी हुई है इसे डाल दूंगी और इसे भी हल्का सुनहरा होने तक भून लूँगी, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगी मूली तो फिर पत्तों के साथ एकदम अच्छे से पक जाएगी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेकर आएगी। मूली जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसके लिए यहाँ पर मैं नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो नमक से मूली जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। और आंच को मैंने यहाँ पर लो सी मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है क्योंकि मूली भी अब लगभग भुना जा चुका है और जैसे जैसे मूली में से या मूली के पत्तों में से पानी छूटेगा अपने ही पानी में ये सब्जी पक के एकदम ज़बरदस्त तैयार होगी। तो यहाँ पर ये देखिए मूली भुना जा चुका है। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी मूली के पत्ते और अच्छे से मिक्स करके इसे ढक कर करीब 10 से 12 मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में एक दो बार इसे स्टर ज़रूर करिए जिससे कि समान रूप से ये मूली के पत्ते एकदम अच्छे से पक जाए और बहुत ही अच्छा फ्लेवर लेकर आएगा। सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी तो ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो ढक कर इसे करीब 5 से 7 मिनट के लिए पकाऊंगी, एक बार चेक कर लूँगी और फिर से स्टर करके इसे ढक कर पकाना है करीब अगले 5 से 7 मिनट के लिए, जिससे कि पत्ते और मूली दोनों ही चीज़ें अच्छे से पक जाएं। काफ़ी लोग यहाँ पर तड़के में प्याज भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी डाला जा सकता है, या टमाटर भी आप अपने पसंद से यहाँ यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैंने दोनों ही चीज़ें स्किप की हैं, सिर्फ mooli ke patton को और मूली को यूज़ किया है सब्ज़ी को बनाने में और बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आया है। तो आप एक बार इस तरीके से सिंपल तरीके से mooli ke patton ka saag ज़रूर बनाकर देखें, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी। दाल चावल के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं, पराठे के साथ भी ये बहुत ही फ्लेवरफुल लगता है। इस सब्ज़ी को आप सिंपल दाल चावल या पराठे के साथ सर्व करिए, गारंटी है बहुत पसंद आएगा, बच्चे भी इसे मांग मांग कर खाएंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, कमेंट करिए अपने एक्सपीरियंस के बारे में, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करिए। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.